गामा ओरिजिनल दोस्तों, आज का एक ट्रेंडिंग टॉपिक बन चुका है गामा ओरिजिनल। एक मिनी डॉक्टर यानी एक छोटा डॉक्टर कैसे बन सकता है उसके बारे में आज आपको ट्रेनिंग देने वाला हूं। दोस्तों गजब की ट्रेनिंग आज होने वाली है। मैं बैक टू बैक आपके लिए ट्रेनिंग सेशंस ला रहा हूं जिससे आपको ही फायदा होगा। दोस्तों आज मैं कुछ ऐसी जानकारी आपको देने वाला हूं जो एकदम साइंटिफिकली है, प्रूफ के साथ में। आप किसी को बताओगे तो लोग आपको मानने लगेंगे कि हाँ भाई ये कह रहा है तो बिल्कुल सच कह रहा है, क्योंकि उसी तरीके की जानकारी मैंने आज की इस ट्रेनिंग सेशन में आपको देने की कोशिश करी है। इसलिए एंड तक इस ट्रेनिंग को जरूर सुनिएगा, समझिएगा और अपने जहन में इन चीज़ों को डाल दीजिएगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों गामा ओरिजिनल एक मिनी डॉक्टर, बहुत ही अच्छी प्रेजेंटेशन होने वाली है। आज तक की गामा ओरिजिनल के ऊपर अच्छी सी प्रेजेंटेशन इससे बढ़कर और कोई नहीं मिलेगी आपको। चलिए आगे देखते हैं आठ तथ्य why the gamma oryzanol is the need of every Indian. दोस्तों गामा ओरिजिनल क्यों एक छोटा डॉक्टर है? क्योंकि इसके कुछ आठ फैक्ट्स मैं बताने वाला हूं जिसके आधार पर आपको पता लग जाएगा भाई गामा ओरिजिनल सब इंडियंस की नीड क्यों है, ये बताने वाला हूं आठ तथ्यों के माध्यम से। तो उसके माध्यम से ये कनेक्ट हो जाएगा कि हाँ भाई गामा ओरिजिनल छोटा डॉक्टर बन सकता है। एक डॉक्टर क्या होता है? एक डॉक्टर होता है जो हमारी जो बीमारियां हैं उसको ख़त्म कर दे। उसी प्रकार के गामा ओरिजिनल जो हमारी बीमारियों को ख़त्म करेगा, तो वो कैसे करेगा उसके बारे में आठ तथ्य बताए गए हैं। तथ्य मतलब क्या होता है दोस्तों आप जानते हैं? तथ्य मतलब होता है कि प्रूफ के साथ में कोई बात यदि कही जाती है उसको कहते हैं तथ्य। तो इसलिए कह रहा हूँ ये वीडियो, ये ट्रेनिंग सेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सब चीज़ें एक दूसरे से लिंक करती है, इसलिए मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि एंड तक इसको देखते रहिए। पहला है, आठ फैक्ट्स बता रहा हूँ जिसका पहला क्या है दोस्तों, धमनियों में कोलेस्ट्रॉल के जमाव को रोकने के लिए और अपने दिल को सेहतमंद रखने के लिए बेस्ट है गामा ओरिजिनल। दोस्तों जो कोलेस्ट्रॉल चीज़ है ना, आजकल सब बीमारियों की जड़ ये कोलेस्ट्रॉल ही है। आज हार्ट अटैक भी आ रहे हैं तो कोलेस्ट्रॉल के कारण आ रहे हैं। आज दुनिया में आप देखेंगे, दुनिया में, इंडिया में कहीं पर बात कीजिए, बहुत ही ज़्यादा इसके हार्ट अटैक के केसेस बढ़ रहे हैं। क्यों? कोलेस्ट्रॉल के कारण। ये कोलेस्ट्रॉल बहुत बड़ी बीमारी है जो पकड़ में नहीं आती, लेकिन पकड़ में आ गई तो उसको छोड़ना बहुत ही मुश्किल है। दोस्तों मैं आपसे पूछता हूं, क्या आपकी धमनियां एकदम साफ है? क्या उनमें कोई जमाव नहीं है? क्या आप ये दावे से कह सकते हैं दोस्तों, ये जो धमनियां होती है ना जिससे ब्लड सर्कुलेशन होता है उसके अंदर जमाव हो जाता है, उसे कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। तो क्या आपकी धमनियां एकदम साफ है? आप कह सकते हैं क्या? जी बिल्कुल नहीं कह सकते हैं, क्योंकि एक सर्वे के अनुसार अस्सी परसेंट भारतीयों की धमनियां साफ नहीं है। दोस्तों अस्सी परसेंट की बात कर रहे हैं यहाँ पर, हाँ, और भारतीयों को हाई कोलेस्ट्रॉल का खतरा है, इसलिए जरूरी है हम कोलेस्ट्रॉल का जमाव होने ही ना दें। दोस्तों कोलेस्ट्रॉल जमा हो गया तो उसके बाद उसको कम करना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम कोशिश यही करेंगे कि हम अपना हाई कोलेस्ट्रॉल ना करें और कोलेस्ट्रॉल का जमाव होने ही ना दें। इसके लिए आपको मैं बता रहा हूं, यूएसए में गामा ओरिजिनल को उच्च कोलेस्ट्रॉल स्तर के इलाज के लिए हाइपोलिपिडेमिक एजेंट के रूप में अनुमोदित किया है दोस्तों। और एनआईएच अमेरिकी स्वास्थ्य विभाग है जिसने पेप्टिक अल्सर के लिए, पेप्टिक अल्सर चलो दूसरी बात हो गई, मैं फिलहाल कोलेस्ट्रॉल की बात कर रहा हूं। दोस्तों ये स्टडी कहती है कि गामा ओरिजिनल हाइपरलिपिडेमिया के इलाज में प्रभावी होता है, यानी जो हाई कोलेस्ट्रॉल है उसको कम कर सकता है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, स्टडी कर रही है, वो भी इंडिया की कोई स्टडी नहीं है, ये यूएसए की स्टडी है और स्टडी का लिंक भी आपको नीचे देखने को मिल रहा है।
जापान में 1962 से गामा ओरिजिनॉल को तनाव के रूप में स्वीकृत किया। चलो तनाव तो अलग बात हो गई, फिलहाल हमारा टॉपिक कोलेस्ट्रॉल है, इसलिए कोलेस्ट्रॉल आप पढ़िए। 1996 से हाइपरलिपिडीमिया के इलाज के लिए कुदरती दवा के रूप में अनुमोदित किया गया है। कहां पर? जापान में। दोस्तों जापान में आप जानते हैं एवरेज उम्र बहुत ही अच्छी है, वहां पर लोग सौ सौ दो दो सौ साल तक भी, सॉरी दो सौ तो ज़्यादा हो गया, एक सौ या एक सौ पाँच, एक सौ छः, एक सौ दस साल तक भी लोग जीते हैं। क्यों जीते हैं? क्योंकि वहाँ की लाइफ स्टाइल ऐसी है, वहाँ के लोग अच्छे प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं। और आप देखिए जापान में वहाँ पर गामा ओरिजिनल को हाई कोलेस्ट्रॉल के लेवल के लिए बेस्ट माना गया है। तो दोस्तों आप ही देख लीजिए, अमेरिका और जापान जैसे कंट्रीज भी गामा ओरिजिनल को अनुमोदित कर रही है। साथ में भारत सरकार ने भी इसको मंजूरी दे दी है कि ये उच्च कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। सबसे बड़ी बात है, इसको नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट के रूप में मान्यता दी है। नेचुरल रूप से कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। दोस्तों ये कब किया था? 2020 में किया था। दोस्तों मैं आपको बताऊं एक बात, ये एक स्टेटिन नामक की दवा होती है। स्टेटिन नामक दवा क्या करती है? कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, लेकिन इसके साइड इफेक्ट्स बहुत होते हैं क्योंकि वो नेचुरल नहीं है, वो एलोपैथी में आ जाती है। लेकिन एलोपैथी में इसका कोई और रिप्लेसमेंट ही नहीं है, तो उसके और लगभग कोलेस्ट्रॉल वाले स्टेटिन ही लेते हैं। तो स्टेटिन जो ले रहे हैं उनको यदि हम गामा ओरिजिनल दे दें तो बहुत ही फायदा होगा, वो भी नेचुरल रूप से। कई डॉक्टर्स की स्टडी मैं आपको बता देता हूँ। डॉक्टर चारू दुआ है, ये क्या कहते हैं, गामा ओरिजिनल शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में मददगार होता है और ये मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाता है, साथ ही कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करता है और वजन कम करने में सहायता करता है। डॉक्टर संजय अग्रवाल है जो कहते हैं गामा ओरिजिनल उच्च कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड के स्तर को नियंत्रित करने में सहायक होता है, जो हृदय संबंधी सेहत के लिए बेहतर है। इसमें बुरे कोलेस्ट्रॉल को कम करके अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने का भी गुण है। गामा ओरिजिनल बढ़ते शुगर के स्तर को नियंत्रित करने के साथ मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाने में जाना जाता है। दोस्तों आप देखिए कोलेस्ट्रॉल को कम करने में लिए डॉक्टर्स भी बता रहे हैं। अब डॉक्टर बता रहा है तो कोई वो ऐसा वैसा तो होगा नहीं, डॉक्टर बता रहा है तो अपनी स्टडीज के हिसाब से, फैक्ट्स के हिसाब से बता रहा है। दूसरा फैक्ट्स क्या है? पहला फैक्ट्स आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों, नहीं आया तो एक बार वीडियो को वापस देखना स्टार्ट कर लीजिए। दूसरा, एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट। शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट यानी अब इसके बारे में आप जानिए, क्या हर भारतीय अपने अंदर ऑक्सीजन ले रहा है? जी बिल्कुल, ऑक्सीजन तो हम ले रहे हैं ना, यानी हम सांस को तो अंदर ले रहे हैं ना दोस्तों। क्या आप सांस ले रहे हो? जी बिल्कुल ले रहे हैं। सांस छोड़ रहे हो? जी बिल्कुल ले रहे हैं। तो जब हम सांस ले रहे हैं तो शरीर में ऑक्सीजन जाती है, आपको पता होगा। तो ऑक्सीजन जाती है तो उससे फ्री रेडिकल्स बन जाते हैं। फ्री रेडिकल्स क्या होता है दोस्तों? फ्री रेडिकल्स एक तरह की प्रक्रिया होती है जो हमारे शरीर में होती है ऑक्सीजन के द्वारा। यदि फ्री रेडिकल्स बन जाते हैं तो उससे शरीर में अनेक बीमारियां हो सकती है, ब्रेन से संबंधित बीमारियां हो जाएगी, लंग्स से संबंधित बीमारियां हो सकती है, डायबिटीज से संबंधित बीमारियां हो सकती है, रेडिएशन से संबंधित बीमारियां हो सकती है, एजिंग से संबंधित डिजीजेस हो सकती है, कैंसर तक भी हो सकता है, हार्ट संबंधित डिजीज भी हो सकती है, जॉइंट्स पेन वगैरह ये सब भी हो सकता है, स्किन प्रॉब्लम्स भी हो सकती है।
फ्री रेडिकल्स के नाश के लिए एंटीऑक्सीडेंट डाइट में होना जरूरी है, यानी जो एंटीऑक्सीडेंट तत्व होता है वो फ्री रेडिकल्स को खत्म कर देता है, इसलिए हमारे डाइट में, हमारे आहार में एंटीऑक्सीडेंट्स होने बहुत ही जरूरी है। तो गामा ओरिजिनल की बात करें तो ये एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है दोस्तों। डॉक्टर नेहा गुप्ता के हिसाब से हम बता रहे हैं यहाँ पर गामा ओरिजिनल के एंटीऑक्सीडेंट गुण होने के कारण सूजन प्रभावित रोगियों के नेगेटिव क्लिनिकल परिणामों को रोक सकता है। दोस्तों यहाँ क्या पता लगा कि ये एक एंटीऑक्सीडेंट गुण है इसके अंदर। डॉक्टर नमिता रडार भी बोलते हैं कि गामा ओरिजिनल एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है। तीसरा, सूजन को रोकने के लिए। दोस्तों पहला और दूसरा आपको समझ में आ गया कि एंटीऑक्सीडेंट्स क्या होते हैं और किस प्रकार से गामा ओरिजिनल काम करता है। दोस्तों हम फैक्ट्स के हिसाब से आपको बता रहे हैं। तीसरा, सूजन को रोकने के लिए। ये भी सूजन क्या है दोस्तों? सूजन हमारे शरीर में यदि लंबे समय तक रहे तो वो अनेक बीमारियों का कारण बन सकती है दोस्तों। सूजन कहीं पर भी हो सकती है। ज़्यादातर अल्सर्स वगैरह होते हैं जो हमारे आंतों के ऊपर सूजन हो जाती है, वो बहुत ही गंभीर होती है, उससे कई तरह की गंभीर बीमारियां भी हो सकती है। सूजन कैसे हो सकती है? भोजन से, किसी एलर्जी से, धुएं से हो सकती है। ये हमारे हाथ में नहीं है दोस्तों, हमारे हाथ में नहीं है, यानी ये हो सकती है, लेकिन हम इसका इलाज तो हमारे हाथ में है ना दोस्तों। देखिए आगे बताता हूं मैं आपको। अध्ययन से पता लगा है कि गामा ओरिजिनल सूजन को कम कर सकता है। दोस्तों गामा ओरिजिनल इन्फ्लेमेशन का एक बहुत ही अच्छी रिसर्च हुई थी, उसके आधार पर बताया गया कि गामा ओरिजिनल सूजन को कम कर सकता है। एकदम साइंटिफिकली ये प्रूवन जो फॉर्मूला है वो मैंने आपको बताया है, कोई मैं इधर उधर की बातें नहीं कर रहा हूँ, आपको जो फैक्ट है वही बता रहा हूँ, जो अध्ययन है वो बता रहा हूँ। आगे चौथा, कैंसर कोशिकाओं को रोकने और कैंसर से बचाव के लिए। दोस्तों कैंसर बहुत ही गंभीर चीज है, आप इसको हल्के में मत लीजिए। आइए इसके बारे में जानते हैं दोस्तों। क्या हर भारतीय के अंदर कोशिकाएं बन रही है? दोस्तों कोशिकाएं हर भारतीय के अंदर बनती रहती है और खत्म भी होती रहती है। इनमें से कई कोशिकाएं कैंसर में परिवर्तित हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि उनका डीएनए खराब होता है दोस्तों। जिनका डीएनए खराब हो, दोस्तों डीएनए जब खराब हो जाता है किसी कोशिका का या डीएनए क्षतिग्रस्त हो जाता है तो वो कैंसर सेल्स में परिवर्तित हो सकती है। लेकिन क्या होता है, ज़्यादातर कोशिकाएं जो क्षतिग्रस्त हो जाती है वो या तो स्वयं अपनी मरम्मत कर लेती है या फिर ऑटोमेटिकली मर जाती है। ये एक प्रक्रिया होती है, मतलब जो बिगड़ रही है, जो बिगड़े, जो खराब, जो डैमेज हुए हुए डीएनए की कोशिका है वो अपना भी खत्म हो जाती है या फिर अपनी मरम्मत कर लेती है। लेकिन यदि कोई इसमें से सेल्स जो है वो अपनी मरम्मत ना कर पाए और वो बढ़ने लग जाए तो वह कैंसर की संभावना उससे हो सकती है। अगर खान पान में कुछ ऐसा शामिल कर लिया जाए जिसके प्रमाणित कैंसर विरोधी गुण हैं तो क्षतिग्रस्त डीएनए वाली कोशिकाओं को पहले ही खत्म किया जा सकता है। दोस्तों उन कैंसर सेल्स को हम बढ़ने ही ना दें, उनको पहले ही नाश कर दें, तो इसके लिए हमको कोई ऐसी चीज लेनी पड़ेगी जिसके प्रमाणित एंटी कैंसर विरोधी गुण हो। दोस्तों भारत में पहला ऐसा न्यूट्रास्यूटिकल है जो क्षतिग्रस्त सेल्स को खत्म करने के साथ कई तरह के कैंसर के इलाज में कारगर हो सकता है। यानी ये कैंसर को बढ़ने भी नहीं देगा और कैंसर के इलाज को भी करने में सहायता प्रदान करता है।
इसकी आप सूचना कहाँ देख सकते हैं? कैंसर अवेयरनेस वर्कशॉप हुई थी डॉक्टर्स की पहली, बहुत ही बड़ी हुई थी, यूट्यूब पर लाइव हुई थी। आप इसका लिंक मैंने दिया हुआ है, आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। साथ में राहुल भार्गव हैं, डॉक्टर साहब हैं, जो डायरेक्टर हैं institute of blood disorder and BMT के, कहाँ पर? नई दिल्ली के। दोस्तों क्या कहते हैं ये कि गामा ओरिजिनल राइस ब्रांच से निकाला जाता है, जो कि बहुत प्रभावी एंटीऑक्सीडेंट है। अगर इसे लंबे समय तक लिया जाए तो कैंसर को रोकने में मदद कर सकता है दोस्तों। दरअसल गामा ओरिजिनल एनके सेल्स का एक्टिवेटर है, जो कैंसर के सेल्स को चेक करता है। ये न सिर्फ एनके सेल्स के द्वारा काम करता है, बल्कि ये एंजियोजेनेसिस को भी रोकता है। इसका मतलब है कि ये कैंसर के सेल्स का विकास करने की सप्लाई को रोक देता है और शरीर में कैंसर के सेल्स को बढ़ने से रोकने के लिए शरीर की इम्यूनिटी को इकट्ठा करता है और कैंसर के सेल्स को खत्म करने में मदद करता है। गामा ओरिजिनल ने कैंसर को रोकने में मददगार है और अध्ययनों से साबित हुआ है कि प्रोस्टेट कैंसर के सेल्स को रोकने में मदद करता है। दोस्तों बहुत बड़ी बात है। आइए आगे देखते हैं पांचवा। पांचवा फैक्ट कहता है रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि लाने के लिए। दोस्तों एक स्लाइड में आपको दिखाता हूं, इस स्लाइड से आपको कुछ लगता है क्या? कुछ देखा देखा लगता होगा। ये हाथ ना मिलाना, ये एक वायरस की तस्वीर, work from home, quarantine, lockdown, ये सब कहीं सुना सुना तो लगता होगा। जी बिल्कुल, हम इसको फेस कर चुके हैं, जिसको कहा गया कोविड नाइन्टीन। कोविड के कारण दोस्तों ये सब कुछ हुआ था। कोविड में हमको ये भी पता लग गया कि हमारी इम्यूनिटी कितनी स्ट्रांग होनी चाहिए। यदि हमारी इम्यूनिटी वीक करती है तो कोविड क्या कोई भी वायरस हमें आसानी से अटैक कर लेता है। इसलिए हमको अपनी जो इम्यूनिटी है उसे अच्छी रखना होगा। ये सब हमको पता लग चुका है कोविड के कारण। गामा ओरिजिनल एक इम्यूनोमॉड्यूलेटर यौगिक है जो इम्यूनिटी को बेहतर बनाता है। और ये कौन कहता है? ये मैं नहीं कहता हूं, ये कहते हैं हमारे डॉक्टर साहब, डॉक्टर एस पी बोत्रा है। वो कहते हैं गामा ओरिजिनल जैसे प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट का उपयोग अपने शरीर को इम्यून और स्वस्थ रखने के लिए करना चाहिए, क्योंकि इसके अनेकों स्वास्थ्य संबंधित लाभ है और साथ साथ हमारे शरीर की इम्यूनिटी को भी ये बढ़ावा देता है। इसी के साथ में डॉक्टर संजय अग्रवाल जी भी यही कहते हैं दोस्तों। तो सबसे बड़ी बात ये जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं, ये कह कहाँ पर रहे, कैंसर आर्टिकल में कह रहे हैं, कौन सी स्पीच में कह रहे हैं, उसका भी डिस्क्रिप्शन नीचे आपको दिया हुआ है। देखिए अब जैसे डॉक्टर एस पी बोथरा, इन्होंने कब कहा है, ये छह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को कहा है टाइम्स ऑफ इंडिया में। तो हर चीज़ आपको यहाँ देखने को मिल रही है, हर चीज़ में आपको फैक्ट के हिसाब से बात कर रहा हूँ। छठा है तनाव और उससे संबंधित बीमारियों से खुद को बचाने के लिए। दोस्तों ये क्या है जानते हैं। आंकड़ों के अनुसार अठासी परसेंट भारतीय चिंता के शिकार हैं दोस्तों। दोस्तों चिंता, किसी भी तरह की चिंता अठासी परसेंट का कम नहीं है। और तनाव के कारण कई बीमारियां हो सकती है दोस्तों। हार्ट संबंधित बीमारियां हो सकती है, डायबिटीज हो सकती है, अस्थमा हो सकता है, डिप्रेशन हो सकता है, कैंसर तक हो सकता है, स्किन प्रॉब्लम भी हो सकती है। ये किससे? तनाव के कारण हो जाती है दोस्तों, केवल एक तनाव के कारण। मैं तो ये मानता हूँ तनाव आज की सबसे बड़ी बीमारी बन चुकी है। तो गामा ओरिजिनल नेचुरल ट्रीटमेंट है एंटी एंग्जाइटी एजेंट के रूप में।
यानी इसके अंदर चिंता विरोधी गुण है जो एक नेचुरल ट्रीटमेंट हो सकता है। सातवां फैक्ट दोस्तों, आपको समझ में तो आ ही रहा होगा मेरे हिसाब से कि मैं किस तरीके के फैक्ट के ऊपर बात कर रहा हूँ। दोस्तों, एक रोग मुक्त भारत बनाने के लिए भी गामा ओरिजिनल बहुत ही आवश्यक है। रोग मुक्त की बात यहाँ पर क्यों आई दोस्तों? मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया था, आज का हमारा टॉपिक क्या है, गामा ओरिजिनल हमारा एक छोटा सा डॉक्टर कैसे हो सकता है। तो डॉक्टर का काम क्या होता है? रोग मुक्त बनाना। दोस्तों, क्या हर भारतीय रोग मुक्त है? जी बिल्कुल नहीं है। आप देखिए यहाँ पर 55 करोड़ बीमारियां हैं हमारे इंडियंस को दोस्तों, अलग अलग तरीके की। ये तो केवल मुख्य 9 बीमारियां हैं, ऐसी न जाने कितनी बीमारियां होगी। लगभग हर भारतीय के अंदर कोई ना कोई बीमारी होगी, भले वो हार्ट की बीमारी हो, डायबिटीज़ हो, ब्लड प्रेशर हो, ओबेसिटी हो, cancer, thyroid, peptic ulcers, osteoporosis, Alzheimer's, कुछ भी हो। दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है ब्लड प्रेशर, बीपी बहुत ज़्यादा लोगों में फैल रहा है आजकल। तो दोस्तों अब गामा ओरिजिनल के बारे में तो मैं आपको क्या बताऊं, जो भी ये बीमारियां मैंने बताई है इसको ये कैसे कम कर सकता है, इसके बारे में हमारा एक वीडियो आया हुआ है, उसको आप देखोगे तो ईजिली आप समझ पाओगे। ये बहुत ही अच्छा वीडियो था, इस पर मेरे नब्बे हज़ार व्यूज़ आए हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप इसको देख सकते हैं। ये क्या मैंने बताया दोस्तों, इसको आप देखो, ध्यान से देखो। एक तो होती प्रॉब्लम और एक तो होते सिम्टम्स। आपके अंदर कोई बीमारी है ना तो डॉक्टर उसको दूर कर देता है, आपको पता है, लेकिन वो दूर कैसे करता है? वो उसके सिम्टम्स के ऊपर काम करता है। भाई आपको खांसी हो रही है तो ठीक हो जाएगी, लेकिन वो टेम्परेरी ठीक होगी, एलोपैथी दवाइयों से वो टेम्परेरी ठीक होगी। लेकिन यदि आपको उसकी प्रॉब्लम को पकड़ना है, उसकी जड़ को पकड़ना है, तो आपको गामा ओरिजिनल लेना पड़ेगा, क्योंकि गामा ओरिजिनल बीमारी को जड़ से खत्म करता है, टेम्परेरी ठीक नहीं करता है, ठीक है ना। लेकिन एलोपैथी दवाइयाँ क्या करती है, वो टेम्पोरेरी ठीक करती है जो बाद में हो सकती है। और दूसरा क्या होता है कि गामा ओरिजिनल से तो कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, लेकिन जो ये एलोपैथी इंग्लिश मेडिसिन है इनसे कई तरीके की साइड इफेक्ट्स भी हो जाते हैं। इसके बाद में मैं आपको क्या बता रहा हूँ, ये देखो साथियों, रोग मुक्त भारत बनाने के लिए आ, कई सारे आर्टिकल्स हैं जो आए हैं गामा ओरिजिनल के अकॉर्डिंग। गामा ओरिजिनल को माध्यम बनाते हुए ये आर्टिकल से जो बताते हैं कि गामा ओरिजिनल किस तरीके से रोग मुक्त भारत बनवाने में सिद्ध साबित हो चुका है, भले वो ओबेसिटी को कम करना हो, नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट हो, या फिर हृदय को स्वस्थ रखना हो, इम्यूनिटी को बढ़ाना हो इत्यादि। कई सारे डॉक्टर भी कहते हैं कि ये जो गामा ओरिजिनल है ये कोलेस्ट्रॉल में सही है, इम्यूनिटी में सही है, कैंसर के इलाज में प्रभावित है, अल्सर्स के, लीवर्स के, किसी भी चीज़ में। मैंने आपको कई एग्जाम्पल अभी बताए भी हैं। तो दोस्तों ये इन सबसे क्या पता लगता है कि ये रोग मुक्त भारत बनाने के लिए गामा ओरिजिनल एक अच्छी चीज़ है। आगे आठवां हमारा फैक्ट क्या है, एक सुरक्षा कवच के लिए। दोस्तों सुरक्षा कवच से आपको क्या आ, मीन निकलता है दोस्तों, आप देखिए, एक तो होती बीमारी जो हमको लग जाती है, उसके बाद में हम उसका इलाज करते हैं, लेकिन एक चीज़ यदि हम लें जिससे हमको कोई बीमारी लगे ही ना, तो वो हमारे लिए क्या हुआ, हमारे लिए वो हेल्थ का गार्ड हो गया, यानी हमारे लिए सुरक्षा का कवच हो गया। उस सुरक्षा कवच के लिए हमको गामा ओरिजिनल लेना पड़ेगा दोस्तों। हमें कोई वायरस छुए ही ना, हमें कोई बीमारी हुए ही ना, इसके लिए हेल्थ गार्ड एक हमारा सच्चा गार्ड है दोस्तों।
इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नाश्ते से पहले कैप्सूल खाना पड़ेगा, फिर फिर नाश्ता लेना पड़ेगा, रात के खाने से पहले दूसरा कैप्सूल लेना है, फिर रात का खाना लेना है, यानी कुल मिला के खाने से पहले दो टाइम आपको लेना पड़ेगा गामा ओरिजिनल को। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, गामा ओरिजिनल को जो ये जानकारी मैंने आपको दी है, ये मैंने एक बुक के आधार पर दी है। ये ईशा वशिष्ठ जी की बुक है, gamma original the need of every Indian. मैं आपको रिकमेंड करूंगा, हाईली रिकमेंड करूंगा कि इस बुक को आप अपने नज़दीकी पिकअप सेंटर से जरूर खरीदें, क्योंकि ये बुक बहुत ही अच्छी है, इससे आपको बहुत ही अच्छी जानकारी मिलेगी। ये जानकारी जो मैंने आपको बताई है, यदि आप इस बुक के माध्यम से किसी को बताएंगे तो दोस्तों आपके जो विश्वास होगा वो और भी ज़्यादा लोगों का बढ़ जाएगा। साथ में जो भी फैक्ट्स देखने हैं गामा ओरिजिनल के, वो आप कहाँ देख सकेंगे, वो आप W W W dot oryzanol dot in की वेबसाइट पर भी देख सकेंगे। ये हमारा है प्यारा सा यूट्यूब चैनल, जहां पर आज 77 के सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, जहां पर मैं गामा ओरिजिनल की बहुत ही अच्छी अच्छी जानकारी देता हूं। दोस्तों हम अपनी एक मुहिम में लग चुके हैं कि आपको गामा ओरिजिनल से संबंधित अच्छी से अच्छी जानकारी प्रोवाइड करवाएंगे, इसलिए इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे बटन आएगा, उसको आप क्लिक कर दीजिए दोस्तों, फ्री सब्सक्राइब होता है, कोई पैसा नहीं लगता है। लेकिन बस ये है कि आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाता है कि हमारे पास एक वीडियो आ चुका है जिसे आप देखिए, तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो साथियों, आज के इस ट्रेनिंग से आपको पता तो लग गया होगा ना गामा ओरिजिनल एक मिनी डॉक्टर क्यों है, क्योंकि इसके पास में आठ फैक्ट्स है और भी कई सारे फैक्ट्स है, मैंने तो मेन मेन आपको बताए हैं दोस्तों। इसलिए गामा ओरिजिनल हमारा एक छोटा सा डॉक्टर हो सकता है, हमारा एक फैमिली डॉक्टर हो सकता है, यदि इसे हम रोजाना नियमित तौर पर लें। सो साथियों, और मैं आपको एक चीज़ रिकमेंड करूंगा, हमारे जो गामा ओरिजिनल से संबंधित दूसरे वीडियो से जो आपको डिस्क्रिप्शन मिलेंगे उसको भी एक बार देख लीजिए, जिससे क्या होगा आपको और ज़्यादा जानकारी मिल जाएगी, है ना। ज़्यादा ज़्यादा जानकारी आप लोगे तो अगले लोगों को बता सकोगे। तो आपसे हाईली रिकमेंड है कि आप वीडियोस को देखिए और गामा ओरिजिनल को अपने घर में सबसे पहले जरूर यूज़ कीजिए, फिर आप लोगों को बताइए। आज की जानकारी कैसी लगी आप कमेंट में जरूर बताइएगा। आपके पास में कुछ ज़्यादा नॉलेज है तो भी हमको कमेंट में बताइएगा। इस तरीके के ट्रेनिंग सेशन देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं अगली ट्रेनिंग सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।